स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में, आज की सुड़ियो में मैं पसे हम सेहर हूँगा, किस तरीके से आप जो की एक नई वेबसाइट पर जो की वेबसाइट ट्राफिक ड्राफिक कर सकते हो, यहाँ पे बहुत सारे लोग जो की यह उमीद से आते हैं, ब्लॉगिंग अगर हम बात करें, तो यहाँ पे जब हम वेबसाइट को बना लेते हैं, एडसेंस अप्रूबल करा लेते हैं, में हमारा एडसेंस है, जब हम एडसेंस को अप्रूब्ट करा लेते हैं, उसके बाद हमारा अर्निंग का प्रोसेस सुरू होता है, और उस अर्निंग की जर्नि new आप generate नहीं कर सकते, यह सबसे बड़ा disadvantage होता है हमारी blog website के लिए, फिलाल मैं आपको यहाँ पर यह बतानी कोईज करूँगा, कि कैसे आप जो है कि अपनी traffic को अगर आप चाहों, तो जो भी आप AdSense में income करना चाहते हो, आपको मालूम है, CPC और जो traffic है, वो बहुत matter करता है, तो आप अपनी website में, जो कि traffic को कैसे increase कर सकते हो, एक नए blog के, मैं जो तरीका follow करता हूँ, जिस तरीके से यहाँ पर traffic आ रही है, अभी के फिलाल में, यह आप देखोगे, तो जो भी आपको traffic दिख रहा है, साथ दिनों में, या फिर अगर हम बात करें yesterday, या फिर जो भी traffic आ कम है, वो मैं आपको बताऊँगा, क्यों CPC डाउन चल रहा, यहाँ पर अगर हम बात करें, जो तरीका मैं आप यूज करता हूँ, वो तरीका मैं आपको share करता हूँ, simply अगर हम बात करता हूँ, या तो दो तरीका हम इस्तमाल करते हैं, एक तो SEO को, या तो backlink को, और मेरे case म कहीं न कहीं आपको देना ही पड़ता है, चाहँ वो backlink के पीछे दो, या फिर content के पीछे दो, अगर content के पीछे दो, तो double table आपका time देना पड़ेगा, backlink के पीछे अगर आप देोगे, तो कम time देना पड़ता है, तो मेरे case में मैं क्या करता हूँ, जो कि नए user, आप अगर हो, और मैं भी एक नए user था, starting में, जिसके recording में बता रहा हूँ, तो अगर आप एक नए user हो, तो आपको ये courses करना है, कि यहाँ पर जितने भी लोग यहाँ पर time pass कर नहीं करने आये हैं, जो लोग भी यहाँ पर काम कर रहे हैं, medium.com पर यह लोग time pass नहीं कर रहे हैं, मैं भी medium.com पर काम करता हूँ, मेरा भी ब्लॉग आप वियों टेक्स सर्च कर येगा, मिल जाएगा, यहाँ पर जो कि बहुत सारे लोग जो कि यहाँ पर article दे रहे हैं, content दे रहे हैं, अब यह सारी article दे कहां से रहे हैं, यह आपको समझना होगा, यह सारे article क्या है, इनका original है, इनक content को writing करके देता है, तो जैसे कि हम महनत करते हैं अपने blog पे, अपनी website पे और website के उपर content लाने का काम करते हैं, काफी हद तक उसके उपर जो है कि हम लगातार लगे रहते हैं, keyword को research करने में लगे रहते हैं, प्लस अगर हम बात करें तो और भी कई सारी चीज़े करते हैं, ज इसके बाद भी हमें वो response हमें नहीं देखने को मिलता है, जो response हमें चाहिए, यहाँ पे जोगी traffic हमें मिलती ही नहीं है, अब इस case में आपको क्या करना है, write करना है, इसको आपको login करना है, और medium.com की मैं बात नहीं करना है, एक example मैं आपको दा रहा हूँ, आपको write करना है, और आपने सुना होगा EI के बारे में, ठीक है, आपको क्या करना है, EI कहीं से भी, किसी भी EI, जैसे कि मैं यह नहीं बोल रहा हूँ, chat GPT ही, आपको बहुत सारे EI मिल जाएंगे, ठीक है, मैं फिलाल chat GPT को आपको दिखा रहा हूँ, वैसे अगर हम बात करते हैं, ऐसी बह साम करने के, और आपको इनी तरीकों का इस्तमाल करना है, बार्ड है, इसके लाब अगर हम बात करें, बिंग EI है, उसको भी आप इस्तमाल कर सकते हो, तो यहाँ पर मेरा केने का मतलब यह है, कि इन पर क्या करना है, इन से राइटिंग करवाना है, जितना बेटर तरीक से आप राइटिंग करवा सकते हो, उतना ज्यादा आपको राइटिंग करवाना है, बस आपको कमांड देना है, और यह राइट करके आपको दे देंगे, कमांड कैसे देना है, मैं अब अब ट्राइबार्ड पर क्लिक किया, और ट्राइबार्ड पर क्लिक करने के बाद जो है कि इस तरीके से more किया more करने के बाद और more करूँगा और I agree करूँगा इसको और दिखाता हूँ मैं आपको command कैसे देना है अभी जैसे यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखो continue में इसको किया continue करने के बाद जो कि यह बाद का section यह on हो गया तीक है यहाँ पर द यह अपना की नीच जो है कि हमारा नीच अगर जो है कि digital marketing से related है या फिर coding से related है या फिर EI से related आप बना रखे हो जिस भी नीच से या फिर job से related है तो उसको आपको क्या करना उससे related questions निकालने है कैसे निकालोगे यहाँ पर इसे copy करना जैसे मालो मेरा EI से related है ठीक है या फ पर बहुत सारे चीज़े अब यह चीज़े निकल गई और यह देखे नासा से related कोई चीज़े निकल रहा है तो आपको क्या करना है इस keyword को उठाके इस तरीक से और आप जो है कि नए यहाँ पर इस तरीक से सर्च कर देगे तो आपको यहाँ पर आल्रेडी बहुत सारे इस इसको कुछ इस तरीके से copy करके और जिस भी related है उसको आपको simple सा यहाँ पर paste करना है ठीक है पेस्ट करने के बाद एंटर पेस्ट कर दोगे तो यह automatic यह article generate कर देगा उसकी सारी information आपको generate करके देगा अभी देखो यह सोच रहा है और यह लिख रहा है तो यह एक better तरीके से यह लिख के देगा एक response करके देगा ठीक है इस तरीके से इसने लिख दिया लेकिन इसका भी आप use कर सकते हो जैसे की qura पे यह जो है छोटा सा दिया है इसका आप qura पे इस्तेमाल कर सकते हो जैसे की answer देने के लिए और उसके साथ मैं अपने links दोगे लेकिन links अभी नहीं जब तक आपको 10-15 दिन लगातार काम करने पड़ेंगे उसके बाद जो के views आएंगे views आएंगे तो आप profile में जो spaces होते हैं यहाँ पे qura पे उसमें आप जोगे की link कर सकते हो इस पेसे क्या होते हैं वो मैं आपको समझा देता हूँ मैं आपको दिखाने कोईस करता हूँ मै यहाँ पे भी मैं select होँगा, done करता हूँ, done करने के बाद इस तरीक से देखो यह qura पे account बन रहा है और यह feed को automatic load कर देगा, यह आ चुकी है हमारे पास, अब इनके उपर यह देखो यह कोई पुझा है इसके उपर जो है कि आपको answer देना होता है, read more पे click करोगे तो यहाँ यहाँ पे answer का tab, यह देखो कितने लोगों ने answer किया, यह भी दिखा रहता है यहाँ पे, यह comment का भी section है, यहाँ पे आप click करके answer दे सकतो, यह देखो यहाँ पे भी दिया है और यह वाले section पे आप देख सकतो, तो मेरा कहने का मतलब यह है कि जितना आप better तरीके से, यह दे तो यह सामने नहीं आया होता है, इसको नहीं समझाता है, direct space, पाल समझाता है कि spaces को कैसे हम यूज़ करें, तो यह देखो यह आपको पूरा dedicate article दे दिया है, देख रहे हूं आप, एक betterrieron तरीके से यह article दे दिया, और इस article को simple क्या करना है, आपको copy करना है, इस तरीके से यहां से copy करोगे, copy करने के बाद जो है कि इसे जैसे कि अगर answer यह दिया है तो इस तरीके से answer को paste कर दोगे यहां पर, और sorry यह copy नहीं हुआ है, हम इसे copy करना पड़ेगा, किया मैंने copy, click copy, अभी हम आते हैं यहां पर, और यहां पर paste कर देंगे इस तरीके से, देख सकते हो यह, यह answer हमने दे दिया, इसमें कोई हमने link नहीं लगाया, कहीं से भी extra link कुछ भी ऐसा कुछ नहीं लगाया, और यह method और गेरा जो दिया है, इसको हम remove भी कर देंगे, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीके इतना भी हम publish कर सकते हैं, यहां से मैं इतना भी publish कर सकते हूँ, इससे कर दूँगा post, इनको मिल गया answer, अब ऐसे करकर के अपनी एक community बनानी है, एक लगातार जो है न, इसके उपर एक अच्छा आपको response पाना है, लगातार answer देना है, लगातार एक अच्छा community बनाना है, इसके लिए आपको क्या करोगे, जितनी views आएंगी, जितनी community बनेगे, उतना ज़्यादा benefit होगा, इसके ल profile को हम विजिट करते हैं, तो in profile में आप देखोगे, in profile में, आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर, in profile में, manage किया मैंने, तो in profile में जो कि अगर ये links दे देते हैं, अपनी, ये देखिए, इन्हों ने links दे रखा है, दिख रहा है आपको, ये कुछ इस तरीके से, ये fiverr .com का इस तरी से दिया गया, तो जो लोग भी चाहें, वो links के उपर भी जा सकते हैं, एक अच्छा traffic gain किया जा रहा है, उसके उपर fiverr पे, तो आपको भी कुछ इस तरीके से करना है, यहाँ पर दे रखा है, यहाँ पर बंदा दे रखा है, तो काफी कुछ smartly तरीके से यहा चाहिए, यहाँ पर spaces कैसी बनाए जाए कि बहुत easy है, और उसके बाद जोगी same article को, जो same article, मैं इस medium.com पर भी share करूँगा, लेकिन medium.com पर जो share करूँगा, उसके साथ में links के साथ में share करूँगा, यहाँ पर links का कोई problem नहीं है, links का कोई fundा नहीं है, आप link को दे सकतो, interlinking क external link आप provide कर सकतो, उससे एक अच्छे traffic आप generate कर सकतो, तो यह एक method है, जो कि अगर हम बात करें, adsense के उपर traffic को increase करने का एक सबसे बहतरी method मुझे जहां तक लगता है, और इसके उपर ज्यादा कुछ काम करने की जरूबत नहीं परती है, बस AI से content उठाओ, और उसको publish करो, और लगातार, जो है कि उसको जो ही कि उसके उपर traffic को increase करो, लेकिन ध्यान रखना है आपको कि कभी भी यह जो CPC है, जो आप adsense को approval कराते हो, पर जिस niche के उपर आप जो है की content लिखते हो, वो niche बहुत ही matter करता है, यहाँ पर जो niche के उपर content लिखी जा रही है, वो जो है कि ranking भी सबसे बड़ा disadvantage यह है कि इस niche के उपर, जो है कि CPC बहुत कम मिलता है, मतलब entertainment की niche है, और entertainment की niche पर आपको मालूम है कि CPC बहुत ही कम मिलता है, लो CPC मिलता है, इसलिए मैं आपको recommend करूँगा कि सही niche को आपको select करना बहुत जरूरी है, उसके लिए video के एक आपको मिल जाएग Bye-bye.